हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है एक नए टॉपिक के साथ। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है conventional oblique traditional formwork versus aluminium shuttering system. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको conventional shuttering and aluminium shuttering के बारे में बताएंगे, ये क्या होती हैं और कौन सी हमें यूज़ करनी चाहिए, किसके क्या क्या एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज होते हैं कंस्ट्रक्शन फील्ड के अंदर। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने इस चैनल को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए और अपने जानने वालों को भी इस चैनल के बारे में बताएं जिससे कि वो भी इस इंफॉर्मेशन, इस नॉलेज को गेन कर सकें। तो दोस्तों हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं हम conventional shuttering से। तो दोस्तों conventional shuttering जो हमारी column, foundation, raft, staircase, slabs, beam में यूज होती है, इसके कंपोनेंट्स क्या क्या होते हैं? तो जैसे कि मैंने यहाँ मेंशन किया हुआ है, इसके कंपोनेंट्स होते हैं। इसके लिए एक Shuttering प्लाई की यूज, Shuttering प्लाईबोर्ड यूज होता है जिसका साइज 1220 बाय 2440 एमएम होता है। वुडन बैटन्स यूज होते हैं। वुडन बैटन हमारे 2 इंच बाय 3 इंच बाय 8 फीट या 10 फीट या फिर 3 और 3 इंच इंटू 4 इंच इंटू 8 फीट या 10 फीट के यूज होते हैं। इसमें एमएस प्लेट्स यूज होती हैं। एमएस प्लेट्स हमारी 600 बाई 900 भी यूज होती हैं, 300 बाई 900 भी यूज होती हैं। नेल्स यूज होते हैं। नेल्स का साइज 2 इंची, 3 इंची, 4 इंची होता है। वर्टिकल एमएस प्रॉप्स यूज होते हैं, वर्टिकल एमएस के प्रॉप्स यूज होते हैं। इसमें Shuttering ऑयल यूज होता है और बाइंडिंग वायर यूज होता है 20 गेज का। दोस्तों अब अब हम पढ़ते हैं इसके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज क्या होते हैं conventional shuttering के। तो हम शुरुआत करते हैं एडवांटेज से। दोस्तों इसका एडवांटेज, पहला एडवांटेज ये लाइट वेट होता है तो इजीली यूज कर सकते हैं हम इसको। सेकंड, लाइट वेट होने की वजह से ये इजीली वर्केबल होता है, हम हम इसको बहुत इजीली यूज कर सकते हैं साइट पर, बहुत ज़्यादा मैन पावर की रिक्वायरमेंट नहीं होती इसके मटेरियल को इधर से उधर करने के लिए। थर्ड है easy to construct in any shape and size. दोस्तों इसको हम बड़े इजीली किसी भी शेप और किसी भी साइज में कन्वर्ट कर सकते हैं। जो भी हमारे बीम का, कॉलम का साइज है वो एज एज पर बीम और साइड, हम साइड पर ही इसको बनाकर अपने यूज में ला सकते हैं। फोर्थ है दोस्तों ये हमारा इकोनॉमिकल फॉर स्मॉल प्रोजेक्ट। अगर हमारा प्रोजेक्ट छोटा है तो ये हमें सस्ता पड़ता है, तो ये थोड़ा चीप भी होता है छोटे प्रोजेक्ट्स के लिए, इसलिए भी हम इसको यूज करते हैं। And fifth is low initial cost and cheap. इसकी इनिशियल कॉस्ट बहुत कम होती है क्योंकि जैसे जैसे हमें इसकी रिक्वायरमेंट पड़ती है हम उसको उतना खरीदते जाते हैं मार्केट से, तो हमें इनिशियली बर्डन नहीं पड़ता प्रोजेक्ट के ऊपर। तो ये कुछ इसके कुछ एडवांटेज थे।
सेकंड हम आते हैं इसके डिसएडवांटेज पर। तो दोस्तों इसका पहला डिसएडवांटेज है इसमें वेस्टेज बहुत होती है, क्योंकि जो हमारी प्लाई होती है उसका एक बार में उसके सिक्स टू सेवन रिपीटेशन आते हैं, उसके बाद वो खत्म हो जाती है। सेकंड है एनवायरमेंटल लॉस, क्योंकि हम लकड़ी को वेस्ट कर रहे हैं इसमें और बहुत ज़्यादा लकड़ी भी यूज़ होती है इसमें, तो हम कहीं ना कहीं पेड़ काट कर एनवायरनमेंट का लॉस भी कर रहे हैं, तो ये भी इसका एक डिसएडवांटेज है। तीसरा है high cost for big project. अगर मेरा प्रोजेक्ट काफ़ी बड़ा है तो उसमें इसकी कॉस्ट थोड़ी हाई हो जाती है, क्योंकि जैसे मैंने बताया इसकी पाँच से छः से सात रिपीटिशन मैक्सिमम है, इससे इसके बाद वो स्क्रैप में चली जाती है, तो इसकी जो फाइनल टोटल कॉस्ट होती है वो बढ़ जाती है मेरे प्रोजेक्ट की। फोर्थ है finishing not up to mark. जो फिनिशिंग आती है conventional shuttering से वो इतनी अच्छी नहीं होती है कि जितना उसको होना चाहिए, और उसके बाद हमारा प्लास्टर प्लास्टर की कॉस्ट भी काफ़ी बढ़ जाती है। छठा फिफ्थ है इसका require more time and man power. दोस्तों conventional shuttering से जब हम काम करते हैं तो हमें थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है करने के लिए और मैन पावर भी थोड़ी ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि ये इसकी स्पीड ऑफ कंस्ट्रक्शन थोड़ी स्लो होती है कंपैरिजन टू Aluminium Shuttering के। तो दोस्तों ये था हमारा, ये जो आप देख रहे हैं ये है हमारा conventional shuttering. अब हम आते हैं अपनी Aluminium Shuttering पर कि Aluminium Shuttering क्या होती है, हम क्यों यूज़ करते हैं और क्या होता है। तो दोस्तों मैं आपको एक Aluminium Shuttering का एक ब्रॉड पहले व्यू देता हूँ। तो सन 1919 में एक कंपनी थी माइवन लिमिटेड, तो ये एक मलेशियन कंपनी थी, इसने सबसे पहले Aluminium Shuttering की मैन्युफैक्चरिंग शुरू की थी। दोस्तों इसीलिए इसको मैक्सिमम लोग, आपने सुना भी होगा, इसको mivan shuttering भी बोलते हैं। तो यही रीज़न होता है इसको mivan shuttering बोलने का, क्योंकि माइवन कंपनी पहली कंपनी थी 1990 में जिसने Aluminium Shuttering को बनाना शुरू किया था। तो दोस्तों जो टर्म होता है वो Aluminium Shuttering होता है। माइवन इज अ कंपनी जिससे जिसने सबसे पहले इसको बनाना शुरू किया था। फिर हम आते हैं Aluminium Shuttering के कंपोनेंट्स क्या होते हैं। तो दोस्तों इसके कंपोनेंट्स होते हैं स्टैंडर्ड एल्यूमिनियम पैनल, कुछ इसके स्टैंडर्ड पैनल्स होते हैं जो आते हैं हमारे कंपनी से जब हम लेते हैं, vertical props, kickers, nails, soffits and shuttering oil. ये हमारे कुछ कंपोनेंट्स हैं मेजर जो Aluminium Shuttering में यूज होते हैं। दोस्तों ये जो Aluminium Shuttering हमारी साइड पर आती है, इसका जो वेट होता है वो 20 से 23 किलो पर स्क्वायर मीटर के अप्रॉक्स होता है। तो ये कंपनी टू कंपनी वेरी करता है, बट मेजोरिटी में वो कहीं ना कहीं इसी के बीच में लाई करता है जो मैं आपको बता रहा हूँ। और इसका जो प्राइस होता है वो साढ़े छः हज़ार से साढ़े आठ हज़ार पर स्क्वायर मीटर होता है विदाउट जीएसटी। इस पर जीएसटी एक्स्ट्रा लगेगा इस कॉस्ट के ऊपर। दोस्तों अगर हम इंडियन कंपनी से अगर Aluminium Shuttering ले रहे हैं तो वो थोड़ी महंगी सस्ती पड़ती है, और, और, और हम बाहर की कंपनी से Aluminium Shuttering ले रहे हैं तो थोड़ी महंगी पड़ती है, तो साढ़े आठ हज़ार तक भी क्रैक करती है। कुछ कंपनीज का नाम है जैसे के नेस्ट है, एस फॉर्म है। के नेस्ट हमारी पुणे की कंपनी है एंड जो आइंस है एक, ये हमारी गाजियाबाद की कंपनी है, और एक है एस फॉर्म। एस फॉर्म काफ़ी अच्छी कंपनी है, ये साउथ कोरिया की कंपनी है। दोस्तों हम इसके बाद हम आते हैं इसके एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज पर। तो सबसे पहला जो इसमें एडवांटेज पे आते हैं, ये कॉस्ट इफेक्टिव होती है। It provides great construction speed, speed of construction बहुत तेज होता है इससे, फिनिशिंग बहुत हाई क्वालिटी आती है और इवनली एक्सटर्नल प्लास्टर की तो हमें ज़रूरत भी नहीं पड़ती इसमें, इसे करने के बाद। फिर रीयूज्ड फॉर 250 टाइम्स, कम से कम 250 से 300 बार रिपीटेशन हम इसका कर सकते हैं प्रोजेक्ट के अंदर। और ये इको फ्रेंडली होती है, इसमें वेस्टेज कुछ भी नहीं होती, जैसे वो आई है वैसे एज इट इज यूज होती रहती है 300 से 400 तक रिपीटेशन तक। मोर इफेक्टिव, मोर जहां पर हमारा मास ऑफ वर्क बहुत ज़्यादा होता है वहाँ ही बहुत इफेक्टिव रहती है, क्योंकि हमें स्पीड ऑफ कंस्ट्रक्शन बहुत जल्दी मिलती है, हमारा प्रोजेक्ट बहुत जल्दी निकल के आता है इससे दोस्तों। तो ये इसके कुछ एडवांटेजेस हैं। अब हम आते हैं इसके डिसएडवांटेजेस पर। डिसएडवांटेज क्या होते हैं Aluminium Shuttering के, कि इसमें मॉडिफिकेशन अलाउड नहीं होती, क्योंकि जितनी भी इसमें पैनल्स वगैरह जो आते हैं वो कंपनी से ही आते हैं, तो हम इसे अपनी साइट पर अपनी अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से हम इसको मॉडिफाई नहीं कर सकते। तो ये इसका एक छोटा सा मेन डिसएडवांटेज है। दूसरा आता है finishing line can be seen. दोस्तों इसके जो पैनल्स होते हैं, पैनल्स में एक, एक बहुत पतली सी लाइन आती है, जब हम दो तीन पैनल्स को ज्वाइन करते हैं तो वो पैनल्स की जो लाइन है वो वो इजीली विजिबल होती है, जिसके लिए हमें पुट्टी वगैरह करनी पड़ती है इंटरनल के लिए। एक्सटर्नल में तो इतना विजिबल नहीं होता, उसमें पेंट अगर हम टेक्सचर कर देते हैं तो वो दब जाता है, बट इंटरनल के लिए उसके लिए हमें पुट्टी करनी पड़ती है प्लास्टर की जगह पर। तीसरा है heat of hydration is higher due to shear walls. इसमें हीट ऑफ हाइड्रेशन ज़्यादा होती है क्योंकि इसमें शेयर वॉल्स हमारी ज़्यादा होती हैं, कॉलम्स थोड़े कम होते हैं, शेयर वॉल्स ज़्यादा होती हैं Aluminium Shuttering के अंदर, तो हीट ऑफ हाइड्रेशन भी ज़्यादा होती है। तो दोस्तों अब हम बताते हैं आपको कि Aluminium Shuttering के क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं over conventional shuttering in construction. तो जो कंस्ट्रक्शन टेक्निक्स होती हैं हमारी, उसमें हम Aluminium Shuttering को क्यों यूज़ करना चाहिए, उसके क्या क्या बेनिफिट्स होते हैं ओवर conventional shuttering. तो दोस्तों इसमें सबसे पहला पॉइंट जो आप देख पा रहे हैं वो है हमारा कंस्ट्रक्शन स्पीड। दोस्तों कंस्ट्रक्शन में टाइम इज मनी, तो अगर आप कंस्ट्रक्शन जल्दी से जल्दी करेंगे तो हमारा बहुत पैसा बचता है कंस्ट्रक्शन के अंदर। एंड Aluminium Shuttering से जो हमारी स्पीड ऑफ कंस्ट्रक्शन है वो बहुत तेज आती है। हमारी स्लैब साइकिल सेवन सेवन डेज में आ जाती है मेनली, जो हमारी कन्वेंशनल में फोर्टीन टू फिफ्टीन डेज में अचीव हो पाती है, वो Aluminium Shuttering में सात दिन के अंदर भी हम अचीव कर सकते हैं। दोस्तों सेकंड है इसमें लेस लेबर। इसमें जो लेबर रिक्वायर्ड होती है Aluminium Shuttering में वो लेस होती है comparison to aluminium shuttering, comparison to conventional shuttering. तो लेस लेबर की वजह से हमारा जो लेबर के वेजेस हैं वो थोड़े कम हो जाते हैं और कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन रिड्यूस हो जाता है।
तीसरा है दोस्तों इसमें लो मेंटेनेंस। Aluminium shuttering में दोस्तों मेंटेनेंस ना के बराबर होता है, क्योंकि एक बार में ही हमारी ऐसी फिनिशिंग निकलती है जो सालों साल, 50 साल, 60 साल तक एज इट इज रखती है, क्योंकि इसमें आरएमसी हम ज़्यादा यूज़ करते हैं, ब्रिक वर्क हमारा कम होता है Aluminium Shuttering के अंदर, तो इसकी जो मेंटेनेंस है, बिल्डिंग का मेंटेनेंस बहुत कम हो जाता है। दोस्तों फोर्थ है प्रीमियम फिनिश। दोस्तों फिनिश बहुत अच्छी आती है Aluminium Shuttering से। इवनली हमें इंटरनल और एक्सटर्नल प्लास्टर करने की भी जरूरत नहीं पड़ती। एक्सटर्नल में हम सीधे टेक्सचर कर देते हैं एंड इंटरनली हम वॉल पुट्टी से भी हमारा काम चल जाता है। फोर्थ है इंक्रीज कारपेट एरिया। दोस्तों ये इससे Aluminium Shuttering से हमारा कारपेट एरिया भी इंक्रीज हो जाता है, क्योंकि जहां पर हम 300 का कॉलम देने वाले हैं वहां हमारी 200 की शेयर वॉल से काम चल जाता है, तो 100 में हमारा यहाँ बचता है। तो ऐसे ही करते करते हमारा कारपेट एरिया जो होता है पूरी बिल्डिंग का काफ़ी सेव हो जाता है हमारा और इंक्रीज हो जाता है कारपेट एरिया। तो ये भी एक मेजर एडवांटेज है। सिक्स्थ है इसका मोर सीज्मिक रेजिस्टेंस रेजिस्टेंस। तो ये ये क्या है कि जब भी बिल्डिंग के एरिया में अर्थक्वेक आता है तो जो Aluminium Shuttering से बनी हुई बिल्डिंगें होती हैं वो अर्थक्वेक को थोड़ा ज़्यादा रेजिस्ट कर पाती हैं कंपेरिजन टू conventional shuttering वाली बिल्डिंग से। सेवेंथ है कॉस्ट इफेक्टिव। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये कॉस्ट कॉस्ट सेविंग होता है बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए। इसमें बस इनिशियल कॉस्ट ज़्यादा होती है, लेकिन ओवरऑल प्रोजेक्ट में बात करें तो हमारी कॉस्ट सेविंग ही होता है। एंड एट्थ और लास्ट है eco friendly and saves environment. जैसे कि दोस्तों मैंने आपको अभी बताया था कि यहाँ पर Aluminium Shuttering हमारी एनवायरनमेंट, जो conventional shuttering होती है वो हमारी एनवायरनमेंट को लॉस करती है, क्योंकि इसमें हमारे पेड़ काटने पड़ते हैं इसे बनाने के लिए। यहीं Aluminium Shuttering में ऐसा कुछ भी नहीं होता, वो एक बार बनाया उसकी रीयूज भी हम कर सकते हैं Aluminium Shuttering का, conventional shuttering का रीयूज नहीं कर सकते हम। एक बार रिपीटेशन होने के बाद वो खत्म हो जाती है, बट यहाँ पर हम उसका रीयूज कर सकते हैं, जिससे कि हमारा एनवायरनमेंट काफ़ी, ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली होती है। तो दोस्तों आज आज हमने इस वीडियो के थ्रू conventional shuttering और Aluminium Shuttering के बारे में पढ़ा। आई होप आपको काफ़ी सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी इस इस सब चीज़ों से, इस टॉपिक से कि conventional shuttering क्या होती है, Aluminium Shuttering क्या होती है। एंड दोस्तों अगर इसके बाद भी अगर आपको कुछ डाउट है इसमें तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट में बता सकते हैं, कुछ भी आपकी कंफ्यूजन हो आप मुझे बता सकते हैं, मैं आपको वहां पर आंसर दे दूंगा। तो दोस्तों आज का ये वीडियो हम यहीं खत्म करते हैं। Thank you and all the best.